मॉर्निंग स्टूडेंट तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इक्विवेलेंट रेशियोज क्या होते हैं इक्विवेलेंट रेशियोज जैसे फिगर में दिया हुआ है one ratio two two ratio four and four ratio eight तो ये आपस में क्या है? इक्विवेलेंट है। देखने में अलग अलग लग रहे हैं, आप कह रहे होंगे कि अरे नहीं, ये तो सभी अलग अलग हैं, कैसे सिमिलर है? बट ये आपस में सिमिलर है, जब इनको हम लोएस्ट फॉर्म में सॉल्व करेंगे ना तो ये सिमिलर हो जाएँगे। जैसे two by ten equal one by five है। तो न्यूमेरिकली जब आपस में क्या होते हैं डिजिट सेम होती है रेशियो सेम होते हैं तो उसको हम कहते हैं इक्विवेलेंट रेशियोज जैसे टू बाई टेन और वन बाई फाइव देखने में तो अलग अलग हैं बट ये क्या है इक्विवेलेंट रेशियो है, क्योंकि टू बाई टेन को जब सिंपलेस्ट फॉर्म में सॉल्व किया जाएगा ना तो वो वन बाई फाइव ही आएगा। जैसे यहाँ पे भी देख लीजिए one ratio six hundred ratio six hundred twenty ratio one twenty five ratio thirty ये अलग अलग दिख तो रहे हैं बट ये आपस में क्या है सिमिलर हैं। बाय मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न मेथड इनको सॉल्व किया गया है, ठीक। जैसे हंड्रेड को मल्टीप्लाई किया गया है, फिर डिवीज़न किया गया है फाइव से, इस तरह से। अब यहाँ पे टू बाई सेवन है और फोर बाई फोर्टीन है, एट बाई ट्वेंटी फोर है, टू बाई सिक्सटीन है, दोनों को क्या किया गया है, दोनों में क्या किया गया है, टू से मल्टीप्लाई किया गया है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, और एक में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को फोर से। तो जो हमको मिला है रेशियो वो क्या है, इक्विवेलेंट रेशियो है। अब एक और एग्जांपल यहाँ पे देख लीजिए, जैसे टू बाई सिक्स है, हमने जब इसको टू से क्या किया, डिवाइड किया तो वन बाई थ्री मिला। तो टू टू बाई सिक्स और वन बाई थ्री जो है ना वो क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। एक और यहाँ पे एग्जांपल दिया है, टू और थ्री से सेम रेशियो को डिवाइड और किया मल्टीप्लाई किया गया है, तो हमें जो मिला है वो क्या है, इक्विवेलेंट ratio. होपफुली वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.